मरकुस रचित सुसमचार पहला अध्याय परमेश्वर के पुत्र ईश्यु मसी के सुसमचार का आरंब जैसे यशाया भश्दक्ता की पुस्तक में लिखा है कि देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेशता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है कि प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो युहना आया जो जंगल में बबतिस्मा देता और पापों की च्षमा के लिए मन फिराओ के बबतिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहुदिया देश के और येरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बबतिस्मा लिया यहना उट के रोम कवस्तर पहने और अपनी कमर में चमले का पटका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधु खाया करता था और यह परचार करता था कि मेरे बाद वे आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योग्य नहीं कि जुक कर उसके जूतों का बंद खोलूं मैंने तो तुम्हे पानी से बबतिस्मा दिया है पर वे तुम्हे पवित्रात्मा से बबतिस्मा देगा उन दिनों में यिशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में यहनना से बप्तिस्मा लिया और जब वे पानी से निकल कर उपर आया तो तुरंत उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कबूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा और यह आकाश वानी हुई कि तु मेरा प्रि यिशु के साथ रहा और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे। यहनना के पकड़वाय जाने के बाद यिशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज का सुसमचार परचार किया और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज निकट आ गया है मन फिराओ और चार पर विश्वास करो। गलील की जील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमाउन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंकि वे मचवे थे और ईशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको मनश्यों के मचवे बनाऊंगा। वे तुर उसने तुरंत उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जब्दी को मजदूरूं के साथ नाऊंपर छोड़कर उसके पीछे चले गए। और वे कफर नहूं में आए और वे तुरंत सब्द के दिन सभा के घर में जाकर उबदेश करने लगा। और लोग उसके उबदेश से च अशुध आत्मा थी। उसने चिला कर कहा, हे ईशु नासरी, हमें तुझ से क्या काम, क्या तु हमें नाश करने आया है, मैं तुझे जानता हूँ, तु कौन है, परमेश्वर का पवित्र जन। इशु ने उसे डाट कर कहा, चुप रहे, और उसमें से निकल जा। तब अश है, यह तो कोई नया उपदेश है, वे अधिकार के साथ अशुध आत्माओं को भी आग्या देता है, और वे उसकी आग्या मानती है, सो उसका नाम तुरंत दलील के आसपास के सारे देश में हर जगह फैल गया, और वे तुरंत आराध नालाय में से निकल कर, याकुब और यहनना के साथ शमान और अंद्रियास के घर आया, और शमान की सास जवर से पीडित थी, और उन्होंने तुरंत उसके विश्य में उससे कहा, तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़ के उससे उठाया, और उसका जवर उसपर से उतर गया, और वे उनकी सेवा टहल करने और उसने भहुतों को जो नाना प्रकार की बिमारियों से दुखी थे चंगा किया और बहुत से दुष्टात्माओं को निकाला और दुष्टात्माओं को बोलने न दिया क्योंकि वे उसे पहचानती थी। उसने उनसे कहा आओ, हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहाँ भी प्रचार करू क्योंकि मैं इसलिए निकला हूँ, सुवे सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्टात्माओं को निकालता रहा। और एक कोड़ी ने उसके पास आकर उससे बिंती की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, यदि तू चाहे तो मुझे शुध कर सकता है। उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया, और उसे चुख कर कहा, मैं चाहता हूँ, तो शुध हो जा। और तुरंत उसका कोड़ जाता रहा, और वे शुध हो गया। तब उसने उसे चिता कर तुरंत विदा किया, और उससे कहा, देख, किसी से कुछ मत कहना, परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखा, और अपने शुध होने की विश्य में जो कुछ मुसा ने ठहराया है, उसे भेंच चड़ा, कि उन पर गवाही हो, परंतु वे बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने, और यहां तक फ्यलाने लगा, कि इश्यू फिर खुलम खुला नगर में न जा सका, परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा, और चहुं और से लोग उसके पास आते रहे, मरकुस प्रचित सुसमचार, दूसरा ध्याए, कई दिन के बात वे फिर कफर नहूम में आया, और सुना गया कि वे घर में है, फिर इतने लोग इखटे हुए कि द्वार के पास भी जगह नहीं मिली, और वे उन्हें वचन सुना रहा था, और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आये, परंत को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था, लटका दिया, इश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा, हे पुत्र, तेरे पाप ख्षमा हुए, तब कई एक शास्त्री जो वहां बैटे थे, अपने अपने मन में विचार करने लगे, कि यह मनुश क्यों ऐसा कहता है? यह तो परमेशवर की निंदा करता है. परमेशवर को छोड़ और कौन पाप ख्षमा कर सकता है? इश्यों ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया, कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं, और उन से कहा, तुम अपने अपने मन में है उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठा कर अपने घर चला जा, और वे उठा और तुरंद खाट उठा कर और सब के सामने से निकल कर चला गया, इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करके कहने लगे, कि हमने ऐसा भी नहीं देखा, वे फिर निकल कर जील के किनारे गया, और सारी भीड उसके पास आई, और वे उन्हें उपदेश्ट देने लगा, जाते हुए उसने हलफई के पुत्र लेवी को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा, और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले, और वे उठकर उस करने बैठे, क्योंकि वे बहुत से थे, और उसके पीछे हो लिये थे, और शास्त्रियों और फरीसियों ने यह देखकर, कि वे तो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है, उसके चेलों से कहा, वे तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ ख यहना के चेले और फरीसी उपवास करते थे। यहना के चेले और फरीसी उपवास करेंगे। और ऐसा हुआ कि वह सब्द के दिन खेतों मेंसे होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बालें तोड़ने लगे। तब फरीसियों ने उससे कहा देख यह सब्द के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं। उसने उनसे कहा क्या तुमने कभी नहीं पढ़ा कि जब दावुद को आवशकता हुई और जब वह और उसके साथ ही भूके हुए तब उसने क्या किया था। उसने क्यों कर अभियातार महयाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाग कर भेट की रोटियां खाई जिसका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा सब्द का दिन मनुष के लिए बनाया गया है ना कि मनुष सब्द के दिन के लिए इसलिए मनुष का पुत्र सब्द के दिन का भी स्वामी है। मरकुस प्रचित सुसमचार तीसरा अध्याय और वे आराध नालाय में फिर गया और वहाँ एक मनुष्ट था जिसका हाथ सूख गया था और वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे कि देखें वे सब्त के दिन में उसे चंगा करता है कि नहीं उसमें सुखे हाथ वाले मनुष्ट से कहा बीच में खड़ा हो और उन से कहा क्या सब्त के दिन भला करना उचित है या बुरा करना प्रान को बचाना या मारना पर वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोड़ता से उदास होकर उनको क्रोध से चारों ओर देखा और उस ना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बहार जाकर तुरंध हिरदियों के साथ उसके विरोध में सम्मति करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और इश्यु अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भी भीड यह सुनकर कि वह कैसे अच्छंभे के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीड के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे ताकि वे मुझे दबा न सकें क्योंकि उसने बहुतों को चंगा किया था इसलिए जितने लोग रोग से ग्रसित थ उसे चूने के लिए उस पर गिरे पड़ते थे और उशुद आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिला कर कहती थी कि तू परमेश्वर का पुत्र है और उसने उन्हें बहुत चिताया कि मुझे प्रगट न करना फिर वे पहाड पर चढ़ गया और जिन्हें वे चायता था उन्ही अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरशों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वे उन्हें भेजे कि पचार करें और दुश्टात्माओं को निकालने का और वे ये हैं शमॉन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जब्दी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहनना जिसका नाम उसने बुअन अर्गिस अर्थात गर्जन के पुत्र रखा और अंद्रियास और फिलिपुस और बरतुलमै और मत्ती और थोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहुदा इसकर्योती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वे घर में आया और ऐसी भीड इखटी हो गई कि वे रोटी भी नखा सके जब उसके कुटुम्यों ने यह सुना तो उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे यह कहते थे कि उसमें शैतान है और यह भी कि वे दुश्टात्माओं के सरदार के साहिता से दुश्टात्म में फूट पड़े तो वे राज क्योंकर स्थिर रह सकता है और यदि किसी घर में फूट पड़े तो वे घर क्योंकर स्थिर रह सकेगा और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वे क्योंकर बना रह सकता है उसका तो अंती ही हो जाता है बल्वंद के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता, जब तक कि वे पहले उस बल्वंद को न बांध ले, और तब उसके घर को लूट लेगा. मैं तुम से सच कहता हूँ कि मनुश्यों की संतान के सब पाप और निन्दा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी, परंतु जो कोई पवित्रात्मा के विरुध निन्दा करे, वे कभी भी क्षमा न किया जाएगा, बरं वे अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है, क्योंकि वे यह कहते थे कि उसमें अशुद आत्मा हैं, और उसकी माता और उसके भाई आए, और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा, और भीर उसके आसपास बैटी थी, और उन्होंने उससे कहा, देख, तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूनते हैं, उसने उन्हें उत्तर कि मेरी माता और मेरे भाई कौन हैं, और उन पर जो उसके आसपास बैटे थे, द्रश्टी करके कहा, देखो, मेरी माता और मेरे भाई ये हैं, क्योंकि जो कोई परमेश्व के इक्षा पर चले, वही मेरा भाई और बहिन और माता हैं, मरकुस रचित सुसमचार चौथा अध्याए, वे फिर जील के किनारे उबदेश देने लगा, और एक ऐसी बड़ी भीड उसके पास इखटी हो गई, कि वे जील में एक नाओ पर चड़कर बैठ गया, और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही, और वे उन्हें द्रश्टानतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा, और अपने उबदेश में उनसे कहा, सुनो, एक बोने वाला बीज बोने के लिए निकला, और बोते समय, कुछ तो मार्ग के किनारे गिरा, और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया, और कुछ पत्रिली भूमी पर गिरा, जहां उसको बहुत मिट पी न मिलने के कारण जल्द उगाया, और जब सूरे निकला, तो जल गिया, और जड़ न पकरने के कारण सूख किया, और कुछ तो जहाडियों में गिरा, और जहाडियों ने बढ़कर उसे दबा लिया, और वे फल न लाया, परंतु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा, और वह उगा और बढ़कर फलवन्थ हुआ, और कोई तीस गुणा, कोई साथ गुणा, और कोई सो गुणा फल लाया, और उसने कहा, जिसके पास सुनने के लिए कान हो, वह सुन ले। द्रश्टांतों में होती हैं, इसलिए कि वे देखते हुए देखें, और उन्हें सुझाई न पड़े, और सुनते हुए सुने भी और न समझें, ऐसा न हो कि वे फिरें और शमा किये जाएं। कि जब उन्होंने सुना, तो शेतान तुरंत आकर वचन को, जो उनमें बोया गया था, उठा ले जाता है। और वैसे ही जो पत्रिली भूमी पर बोय जाते हैं, ये वे हैं कि जो वचन को सुनकर तुरंत आनन से ग्रहन कर लेते हैं, परंतु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण, वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं। इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश या उपद्र होता है, तो वे तुरंत ठोकर खाते हैं। और जो जड़ियों में बोए गए, ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना, और संसार की चिंता और धन का धोका, और और वस्तुओं का लोब उन में समा कर वचन को दबा देता है, और वे निश्भल रह जाता है। और जो अच्छी भूमी में बोए गए, ये वे हैं, जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं, कोई तीस गुणा, कोई साथ गुणा, और कोई सो गुणा, और उसने उन से कहा, क्या दिये को इसले लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए, क्या इसले नही कि दीवट पर रखा जाए, क्योंकि कोई वस्तु छिपी नहीं, परंतु इसले कि प्रगट हो जाए, और ना कुछ गुप्त है पर इसले कि प्रगट हो जाए, यदि किसी के सुनने के कान हो, तो सुन ले, फिर उसने उन से कहा, चौकस रहो, कि क्या सुनते हो, जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा, और तुम को अधिक दिया जाएगा, क्योंकि जिस के पास है, उसको दिया जाएगा, परंतु जिस के पास नहीं है, उससे वह भी जो उसके पास है, ले लिया जाएगा, फिर उसने कहा, परमेश्वर का राज ऐसा है जैसे कोई मनुष भूमी पर बीज छीते और रात को सोए और दिन को जागे और वे बीज ऐसे उगे और ऐसे बढ़े कि वे न जाने प्रत्वी आप से आप फलाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना परंतु जब दाना पक जाता है तब वे पहुची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज की उत्मा किस से दें और किस द्रस्तान से उसका वरणन करें वे राई के दाने के समान है कि जब भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परंतु जब बोया गया तो उक कर सब साग पात से बड ही डालिया निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी छाया में बसेरा कर सकते हैं और वे उन्हें इस प्रकार के बहुत से द्रस्तान दे दे कर उनकी समझ की अनुसार वचन सुनाता था और बिना द्रस्तान कहे उनसे कुछ भी नहीं कहता था परंतु एकांत में वे अपने नि था वैसे ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नामे थी तब बड़ी आंधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वे अब पानी से भरी जाती थी और वे आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे का हे गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नाशुए जाते हैं तब उसने उठकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत रहे थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यों डरते हो क्या तुम्हें अब त पांचवा अध्याए वश में नहीं कर सकता था। वह लगाता रात दिन कबरों और पहाडों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था। हे अशुद आत्मा इस मनुश में से निकल आ। उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है। उसने उससे कहा मेरा नाम सेना है क्योंकि हम बहुत हैं। और उसने उससे बहुत बिंती की कि हमें इस देश से बाहर न भेज। वहां पहार पर सोरों का एक बड़ा जुद चर रहा था। और उन्होंने उससे बिंती करके कहा कि हमें उन सोरों में भेज दे कि हम उनके भीतर जाएं। तो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद आत्मा निकल कर सोरों के भीतर पैट गई। और जुद जो कोई दो हजार का था, कडाले पर से छपट कर जील में जा पड़ा और डूब मरा। और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गाओं में समचार सुनाया। और जो हुआ था, लोग उसे देखने आए, और ईशु के पास आकर वे उसको जिसमें दुश्टात्माएं थी, अर्था जिसमें स देना समाई थी, कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर डर गए, और देखने वालों ने उसका जिसमें दुश्टात्माएं थी, और सुवरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया, और वे उससे बिंती करके कहने लगे कि हमारे सिवानों से चला जा, और जब वे नाव पर और उससे कहा, अपने घर जाकर अपने लोगों को बता, कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये हैं, वे जाकर दिख पुलिस में इस बात का परचार करने लगा, कि ईश्यू ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किये, और सब अचंभा करते थे, जब ईश्यू फिर नाओं से पार गया, तो एक बड़ी भीड उसके पास इखटी हो गई, और वे जील की किनारे था, और याईर नाम अरादनालाए के सरदारों में से एक आया, और उसे देखकर उसके पाओं पर गिरा, और उसने यह कहकर बहुत बिंती की, कि मेरी छोटी बेटी मरने पर है, तु आकर उस पर हात रख कि वे चंगी होकर जीवित रहे, तवे उसके साथ चला, और बड़ी भीड उसके पीछे होली, यहां तक कि लोग उस पर गिरे पड़ते थे, और एक स्त्री जिसको बारह वर्ष से लोहु बहने का रोग था, और जिसने बहुत वैदियों से बड़ा दुख उठाया, और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाभ न उठाया था, परन्तु और भी रोगी हो गई थी, येश्यू की चर्चा सुनकर भीड में उसके पीछे से आई, और उसके वस्तर को छू लिया, क्योंकि वह कहती थी, यदि मैं उस इसके वस्तर ही को छूनुगी, तो चंगी हो जाऊंगी, और तुरंथ उसका लोहू बहना बंध हो गया, और उसने अपनी देह में जान लिया, कि मैं उस बिमारी से अच्छी हो गई, येश्यू ने तुरंथ अपने में जान लिया, कि मुझ में से सामर्थ निकली है, और भ रहता है कि किसने मुझे च्छवा, तब उसने उसे देखने के लिए जिसने यह काम किया था चारों और द्रश्टी की, तब वैस्तरी है जानकर कि मेरी कैसी भलाई हुई है, डरती और कापती हुई आई, और उसके पाउं पर गिरकर उससे सब हाल चाल सच सच कह दिया, उसने उससे कहा, पुत्री, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है, कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रहे। वै यह कही रहा था कि अरादनालाय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा, कि तेरी बेटी तो मर गई, अब गुरू को क्यों दुख देता है, जो ब पत्रस और याकूब, और याकूब के भाई यहनना को छोड़, और किसी को अपने साथ आने न दिया, और अरादनालाय के सरदार के घर में पहुँचकर, उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा, तब उसने भीतर जाकर उससे कहा, तुम क्यों हला मचाते और रोत लड़की मरी नहीं, परंतु सो रही है, वे उसकी हसी करने लगे, परंतु उसने सब को निकाल कर लड़की के मातपिता और अपने साथियों को लेकर भीतर जहां लड़की पड़ी थी गया, और लड़की का हाथ पकड़ कर उससे कहा, तलीता कूमी, जिसका अर्थ ये है, कि हे लड़की, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ, और लड़की तुरंत उठकर चलने फिरने लगी, क्योंकि वह बारा वर्ष की थी, और इस पर लोग बहुत चकित हो गए, फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी, कि यह बात कोई जाने न पाए, और कहा, कि उसे कुछ खाने को दिया जाए, मरकुस प्रचित सुसमचार, छटवा अध्याय, वहां से निकल कर वह अपने देश में आया, और उसके चेले उसके पीछे हो लिये, सब्द के दिन वह आराद नालाय में उबदेश करने लगा, और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे, इसको ये ब अरियम का पुत्र, और याकूब, और योसेस, और यहूदा, और शमौन का भाई है, और क्या उसकी बहने यहां हमारे बीच में नहीं रहती, इसलिए उन्होंने उसके विशे में ठोकर खाई, ये शुने उनसे कहा, कि भविश्र द्वत्ता अपने देश और अपने कुटु और अपने घर को छोड़, और कहीं भी निरादर नहीं होता, और वे वहां कोई सामर्थ का काम न कर सका, केवल थोड़े बिमारों पर हात रखकर उन्हें चंगा किया, और उसने उनके अविश्वास पर आश्यर किया, और चारों और के गाउं में उपदेश करता फिरा, और और कुछ न लो, ना तो रोटी, ना जोली, ना पटके में पैसे, परंतु जूतियां पहनो, और दो-दो कुर्ते न पहनो, और उसने उनसे कहा, जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो, तो जब तक उहां से विदा न हो, तब तक उसी में खेरे रहो, जिस थान के लोग तुम प्रचार किया कि मन फिराओ, और बहुत तेरे दुष्टात्माओं को निकाला, और बहुत बिमारों पर तेल मल कर उन्हें चंगा किया, और हेरोदेस राजा ने उसकी चर्चा सुनी, क्योंकि उसका नाम फैल गया था, और उससे कहा कि योहन्ना बत्तिस्मा देने वाला, मर भुष्व द्वक्ता या भुष्व द्वक्ताओं में से किसी एक के समान है, हेरोदेस ने यह सुनकर कहा, जिस योहन्ना का सिर मैंने कटवाया था, वह जी उठा है, क्योंकि हेरोदेस ने, आप अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी, हेरोदियास के कारण, जिस से उसने बेहा किया था, लोगों को भेज कर यहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रह में डाल दिया था, क्योंकि यहन्ना ने हेरोदेस से कहा था, कि अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं, इसलिए हेरोदियास उससे बैर रखती थी, और वह यह चायती थी, कि उससे मरवा डाले, परंतु ऐसा ना हो सका, क्योंकि हिरोदेस यहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था, और उससे बचाय रखता था, और उसकी सुनकर बहुत घवराता था, पर आनंद से सुनता था, और ठीक अवसर पर जब हिरोदेस ने अपने जन्म अपने प्रधानों और अपने सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की, और उसी हिरोदेस की बेती भीतर आई, और नाच कर हिरोदेस को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसन्न किया, तब राजा ने लड़की से कहा, तु जो चाहे मुझ से मांग मैं तुझे दूँगा, और उससे शपत खाई, कि मैं अपने आधे राज्य तक जो कुछ तू मुझ से मांगेगी, मैं तुझे दूँगा, उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा कि मैं क्या मांगो, वह बोली, युहना बप्तिस्मा देने वाले का सिर, वह तुरंत राजा बहुत उदास हुआ, परंतु अपनी शपत के कारण, और साथ बैठने वालों के कारण, उससे टालना न चाहा, और राजा ने तुरंत एक सिपाही को आगया दे कर भेजा, कि उसका सिर काट लाए, उसने जिल खाने में जाकर उसका सिर काटा, और एक ठाल में रखकर होकर, जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था, सब उसको बता दिया, उसने उनसे कहा, तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो, क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का अवसर भी नहीं मिलता था, इसलिए वे नाव पर च उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया, क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला ना हो, और वे उन्हें बहुत सी बाते सिखाने लगा, जब दिन बहुत धल गया, तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे, यह सुनसान जगा है, और तुम ही उन्हें खाने को दो, उन्होंने उससे कहा, क्या हम सौ दिनार की रोटियां मोल लें और उन्हें खिलाएं, उसने उनसे कहा, जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं, उन्होंने मालुम करके कहा, पांच और दो मचली भी, तब उसने उन्हें आग्या द और स्वर्ग की ओर देकर धन्दवात किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसे और वे दो मशलियां भी उन सब में बांट दी और सब खाकर तुरुप्त हो गए और उन्होंने टुकलों से बारह टोकरियां भर कर उठाई और कुछ म चले जाएं जब तक कि वे लोगों को विदा करे और उन्हें विदा करके पहार पर प्रार्थना करने को गया और जब सांजवी तो नाव जिल के बीच में थी और वे अकेला भूमी पर था और जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरु देखकर समझा कि भूत है और चिलना उठे क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे पर उसने तुरंत उनसे बाते की और कहा धालस बांधो मैं हूँ दरोमत तब वे उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुती आश्चरे करने लगे क्योंकि वे उन रोटिय के विशय में न समझे थे परंतो उनके मन कठोर हो गए थे और वे पार उतर कर गन्ने सरत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाई और जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसपास के सारे देश में दोडे और बिमारों को खाटों पर डाल कर ज उससे बिंती करते थे कि वे उन्हें अपने वस्त्र के आचल ही को छू लेने दे और जितने उसे चूते थे सब चंगे हो जाते थे मरकुस रचित सुसमचार सात्वा अध्याय तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इखटे हुए और उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुध अर्थात बिना हाथ धोए रोटी खाते देखा क्योंकि फरीसी और सब यहुदी पुरुनियों के रीती पर चलते हैं और जब तक भली भाती हाथ नहीं धो लेते तब तक नहीं खाते और बजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते और बहुत सी और बाते हैं जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई चेले क्यों पुरिनियों की रीती पर नहीं चलते और बिना हाद धोय रोटी खाते हैं। उसने उनसे कहा कि अशाया ने तुम कपटियों के विश्य में बहुत ठीक भविश्धवानी की। परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनश्यों की रीतियों को मानते हो। और उसने उनसे कहा तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो। क्योंकि मुसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर। और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वे अवश्य मान डाला जाए परंतु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुच सकता था वे कुर्बान अर्था संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता वा उसकी माता की सेवा करने इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिन्हें तुमने ठहराया है परमेश्वर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तु कोई वस्तु नहीं जो मनुष में बाहर से समा कर अशुद करे परंतु जो वस्तु में मनुष के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद करती हैं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वे भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस रष्टान्त के विश्य में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या आ, तुम भी ऐसा ना समझों, क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुष्च के भीतर जाती है, वह उससे अशुद्ध नहीं कर सकती, क्योंकि वह उसके मन में नहीं, परन्तु पेट में जाती है, और संडास में निकल जाती है. यह कहाए – उसने सब भोजन फिर उसने कहा, जो मनुष में से निकलता है, वही मनुष को अशुध करता है, क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष के मन से बुरी-बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुदरश्टी, निंदा, अभिमान और पुरी बातें भीतर ही से निकलती है, और मनुष को अशुध करती है, फिर वह वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया, और एक घर में गया, और चाहता था कि कोई न जाने, परंतु वह छिपना सका, और तुरंत एक स्त्री, जिसकी छोटी बेटी में अशुध आ दुष्टात्मा निकाल दे, उसने उससे कहा पहले लड़कों को तुर्प्थोने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है, उसने उसको उत्तर दिया, कि सच है प्रभू, तो भी कुत्ते भी तो मेच के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खालेते हैं? उसने उससे कहा, इस बात के कारण चली जा. दुष्टात्मा तेरी बैटी में से निकल गई है, और उसने अपने घ़रा कर देखा कि लड़की खात पर पड़ी है, और दुष्टात्मा निकल गई है. फिर वे सूर और सैदा के देशों से निकल कर, दि तब वे उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूपकर उसकी जीब को छुआ और स्वर्ग की ओर देकर आह भरी और उससे कहा इफ़तह अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वे साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी से न कहना परंतु जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे और वे बहुती आश्यर में होकर कहने लगे उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है वे भेरों को सुनने की और गूंगों को बोल पास कुछ खाने को ना था, तो उसमें अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा, मुझे इस भीड पर तरस आता है, क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ हैं, और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं, यदि मैं उन्हें भूका, घर भेज दूँ, तो मार्ग में ठक कर र कि ये तरुपत हो, उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास रोटियां कितनी हैं, उन्होंने कहा, साथ, तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आगया दी, और वे साथ रोटियां ली, और धन्यवात करके तोड़ी, और अपने चेलों को देता गया, कि वे उनके आगे और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया, उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी, और उसने धन्यवात करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आगया दी, सुवे खाकर तुप्त हो गए, और शेश टुकणों के साथ टोकरे भर कर उठाए, और लोग चार ह जार के लगभग थे, और उसने उनको विदा किया, और वे तुरंत अपने चेलों के साथ नाओ पर चड़कर दल मनूता देश को चला गया, फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवात करने लगे, और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगी चिन्ह मांगा, उसने अपनी आत्मा में आह मार कर कहा, इस समय के लोग क्यों चिन्ह ढूरते हैं, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि इस समय के लोगों को कोई चिन्ह नहीं दिया जाएगा, और वे उन्हें छोड़कर फिर नाओ पर चड़ गया, और पार चला गया, और वे रोटी लेना भूल गय थे, और नाओ में उनके पास एक ही रोटी थी, और उसने उन्हें चिताया कि देखो, फरीसियों के खमीर और हिरोदेश के खमीर से चौकस रहो, वे आपस में विचार करके कहने लगे, कि हमारे पास तो रोटी नहीं है, यह जानकर ईश्य ने उनसे कहा, तुम क्यों आपस में यह व रखते हुए भी नहीं देखते, और कान रखते हुए भी नहीं सुनते, और तुम्हें स्मरण नहीं, कि जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच रोटी तोड़ी थी, तो तुमने टुकडों की कितनी टोक्रियां भरकर उठाई, उन्होंने उससे कहा, बारह टोक्रियां, और जब चार हजार के लिए साथ रोटी थी, तो तुमने टुकडों के कितने टोक्रे भरकर उठाई थे, उन्होंने उससे कहा, साथ टोक्रे, उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते, और वे बेचसदा में आये, और लोग एक अंधे को उसके पास ले आये, और उस अंधे का हाथ पकड़कर उससे गाउं के बाहर ले गया, और उसकी आँखों में थूक कर उस पर हाथ रखे, और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? उसने आँख उठा कर कहा, मैं मनुश्यों को देखता हूँ, क्योंकि वे मुझे चलते हुए दिखाई देते ह जैसे पेड़, तब उसने फिर दुबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे, और उसने ध्यान से देखा, और चंगा हो गया, और सब कुछ साफ साफ देखने लगा, और उसने उससे यह कह कर घर भेजा, कि इस गाउं के भीतर पाउं भी ना रखना, यिश्यों और उसके चेले कैसरिया फिलिप्पी के गाउं में चले गए, और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा, कि लोग मुझे क्या कहते हैं, उन्होंने उत्तर दिया, कि यहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, पर कोई-कोई एलिया, और कोई-कोई भविश्दक्ताओं में से एक भी कहते हैं, उसने उनसे पूछा, परंतु तुम मुझे क्या कहते हो, पत्रस ने उसको उत्तर दिया, तू मसी है, तब उसने उन्हें चिता कर कहा, कि मेरे विश्य में यह किसी से ना कहना, और वे उन्हें सिखाने लगा, कि मनुष्च के पुत्र के लिए अवश्य है, कि वे बहुत इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जुड़कने लगा, परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की ओर देखकर पत्रस को जुड़क कर कहा, कि हे शतान मेरे सामने से दूर हो, क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं, परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है, उसने भीड को अपने चेलों समेत पास बुला कर उनसे कहा, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे, वह अपने आपे से इंकार करें, और अपना कुरूस उठा कर मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे, वह उसे खौएगा. पर जो कोई मेरे और सुसमचार के लिए अपना प्राण खोएगा वह उसे बचाएगा। यदि मनुष सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाव होगा। और मनुष अपने प्राण के बदले क्या देगा जो कोई इस व्यविचारी और पापी जाती के बीच मुझ से और मेरी बातों से लजाएगा। मनुष का पुत्र भी जव है पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा तब उससे भी लजाएगा। मरकुस प्रचित सुसमचार नौवा अध्याय और उसने उन से कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उन में से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेशर के राज्य को सामर्त सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी न चखेंगे। छह दिन के बाद ईश्यू ने पत्रस और याकूब और यहन्ना को साथ लिया और एकांत में किसी उंचे पहाड़ पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्तर ऐसा चमकने लगा और यहां तक अती उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई धोबी भी व अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मुसा के लिए और एक एलिया के लिए क्योंकि वे न जानता था कि क्या उत्तर दे इसलिए कि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से यह शब्द निकला कि यह मे आग्या दी कि जब तक मनुष का पुत्र मरे हुँ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वे किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरन रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे कि मरे हुँ में से जी उठने का क्या आर्थ है और उन्होंने उससे पुत्र के विश्य में यह क्यों लिखा है कि वे बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा परंत मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिया तो आ चुका और जैसा उसके विश्य में लिखा है उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया और जब वे चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों ओर बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं और उसे देखते ही सब बहुती आश्यर करने लगे और उसकी ओर दौड कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इन से क्या विवाद कर रहे हो भीड में से एक ने उ पेन भर लाता और दांट पीसता और सूखता जाता है। और मैंने तेरे चेलों से कहा था कि वे उसे निकाल दें परंतु वे हैं निकाल ना सके। यह सुनकर उसने उनसे उत्तर दे के कहा कि है अविश्वासी लोगों मैं कब तक तक तुम्हारे साथ रहूंगा और कब तक तक ही सहुँगा उसे मेरे पास लाओ। तबे उसे उसके पास ले आये और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मने तुरंत उसे मरोडा और वे भूमी पर गिरा और मुह से फेन भाते हुए लोटने लगा। उसने उसके पिता से पूछा कि इसकी यह दशा कब से है। उसने कहा बचपन से। उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया। परन्तु यदी तु कुछ कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर। इश्यो ने उससे कहा यदी तु कर सकता है यह क्या बात है। विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता बालक के पिता ने तुरंत गिडग़ा कर कहा हे प्रभू मैं विश्वास करता हूँ मेरे अविश्वास का उपाय कर। जब इश्यो ने देखा कि लोग दौड कर भीड लगा रहे हैं तो उसने अशुद आत्मा को यह कह कर डाटा कि हे गूंगी और भहिरी आत्मा मैं निकल आ और उसमें फिर कभी प्रवेश न कर तब है चिला कर और उसे बहुत मरोड कर निकल आई और बालक मरा हुआ सा हो गया। यहां तक कि बहुत लोग कहने लगे कि वह मर गया परंतु इश्यो ने उसका हाथ पकड़के उसे उठाया और वह खड़ा हो गया। जब वह चेलों ने एकांत ने उससे पूछा हम उसे क्यों न निकाल सके उसने उनसे कहा कि यह जाती बिना प्रार्थना किसी और उपाय से निकल नहीं सकती। फिर वह वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे और वह नहीं चाहता था कि कोई जाने क्योंकि वह अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था कि मनुश का पुत्र मनुश्यों के हाथ में पकलवाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वे मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा पर यह बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उससे पूछने से डरते थे फिर वे कफरनहूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा कि रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे वे चुप रहे क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में यह वाद विवाद किया था कि हम में से बड़ा कौन है तब उसने बैठ कर बारहों को बलाया और उनसे कहा यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सब का सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में ख़़ा किया और उसे गोद में लेकर उन से कहा जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है वे मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता वे म मुझे नहीं, बरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है। तब यहन्ना ने उससे कहा, हे गुरू, हमने एक मनुष को तिरे नाम से दोश्टात्माओं को निकालते देखा, और हम उससे मना करने लगे, क्योंकि वे हमारे पीछे नहीं हो लेता था। यिश्यू ने कहा, उसको म मना करो, क्योंकि ऐसा कोई नहीं, जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे, और जल्दी से मुझे बुरा कह सके, क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं, वे हमारी और है। जो कोई एक अटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो, तो मैं तुम से सच कहता हूँ, क एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए, और वे समुध में डाल दिया जाए। यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए, तो उससे काट डाल। तुन्डा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उ उस आग में डाला जाए, जो कभी बुझने की नहीं, और यदि तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए, तो उससे काट डाल। लंगला होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए, और यदि तेरी आँख तुझे नहीं मरता और आग नहीं भुझती, क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा, नमक अच्छा है, पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे, तो उससे किस से स्वादित करोगे, अपने में नमक रखो, और आपस में मेल मिलाप से मरकुस रचित सुसमचार, दस्वा अध्य फिर वे वहां से उठकर, यहुदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया, और भीड उसके पास फिर इखटी हो गई, और वे अपनी रीती के अनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा, तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परिक्षा करने को उससे पूछा, क पूछा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दिये, हिस्यों ने उन से कहा कि तुम्हारे मन की कठोरता के कारण उसने तुम्हारे लिए यह आग्या लिखी, पर स्रश्टी के आरम से परमेश्वन नर और नारी करके उनको बनाया है, इस कारण मनुष अपने मातर पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे इसलिए वे अब दो नहीं पर एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वन ने जोड़ा है उसे मनुश्य अलग न करे और घर में चेलों ने इसके विशे में उससे फिर पूछा उसने उनसे कहा ज और यदि पत्नी अपने पती को छोड़कर दूसरे से ब्याह करे तो वे विविचार करती है और यदि पत्नी अपने पती को छोड़कर दूसरे से ब्याह करे तो वे विविचार करती है फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वे उन पर हात रखे पर चेलों ने उन बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज ऐसो ही का है। आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरु, अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ। ईश्व ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यों कहता है, कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर, तू आग्याओं को तो जानता है, हत्या न क हे गुरु, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूँ। ईश्व ने उस पर द्रस्टी करके उससे प्रेम किया, और उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा, जो कुछ तेरा है उससे बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे होले, इस बात से उसके चहरे पर उदासी छा गई, और वह शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था। ईश्व ने चारों और देखकर अपने चेलों से कहा, धनवानों को परमेशर के राज में प्रवेश करना कैसा कठिन है। चेले उसकी बातों से अज में धनवान के प्रवेश करने से उंट का सूई के नाके में से निकल जाना सहज है। वे बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उधार हो सकता है। ईश्व ने उनकी ओर देखकर कहा, मनुश्यों से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो स लगता है। पत्रस उससे कहने लगा, कि देख हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिये हैं। ईश्व ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सुसमचार के लिए घर या भाईयों या भहिनों या माता या पिता या लड़के बालों खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सो गुणा न पाए। घरों और भाईयों और भहिनों और माताओं और लड़के बालों और खेतों को पर उपद्रव के साथ और परलोक में अनंत जीवन। पर भहुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहले और वे यरुषलेम को जाते हुए मार्ग में थे और ये श्यॐ उनके आगे आगे जा रहा था और वे अचम्भा करने लगे और जो उसके पीछे-पीछे चलते थे डर ने लगे तब वे फिर उन बारहों को लेकर उन से वे बातें करने लगा जो उस पर आने वाली थी कि दे उसे घात करेंगे और तीन दिन के बाद वह जी उठेगा। तब जबदी के पुत्र याकूब और यहुन्ना ने उसके पास आकर कहा, हे गुरू, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे, वही तु हमारे लिए करे। उसने उनसे कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूँ। उन्होंने उससे कहा, कि हमें यह दे कि तेरी महिमा में हमें से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे। यिशु ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ क्या ले सकते हो उन्होंने उससे कहा हमसे हो सकता है ईशु ने उनसे कहा जो कटोरा मैं पीने पर हूँ तुम प्योगे और जो बप्तिस्मा मैं लेने पर हूँ उसे लोगे पर जिनके लिए तैयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दाहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं यह सुनकर दसों याकूब और यहनना पर रिसी आने लगे और ईशु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नह क्योंकि मनुश्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करें और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दें, और वे यरिहों में आये, और जब वेह और उसके चेले और एक बड़ी भीड यरिहों से निकल तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सडक के किनारे बैटा था, वे यह सुनकर की यीशु नासरी है, पुकार पुकार कर कहने लगा, कि हे दावुद की संतान यीशु मुझ पर दया कर, भहुतों ने उसे डाटा की चुप रहे, पर वे और भी पुकार रि तब यीशु ने ठैर कर कहा, उसे बुलाओ, और लोगों ने उस अंधे को बुलाकर उसे कहा, धालस बांध, उठ, वे तुझे बुलाता है, वे अपना कपला फेक कर शीघर उठा और यीशु के पास आया, इस पर यीशु ने उसे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे कर दिया है, वे तुरंत देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया, मर्कुस रचित सुसमचार, ग्यारमा अध्याए, जब वे एरुशलेम के निकट जैतून पहाड़ पर बैत फगे और बैतनिहा के पास आये, तो उसने अपने चेलों में से दो को यह क्या कर यदि तुमसे कोई पूछे यह क्यों करते हो, तो कहना कि प्रभु को इसका प्रयोजन है और वे शीग्र उसे यहां भेज देगा। पच्चे को इश्यू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वे उस पर बैठ गया। और बहुतों ने अपने कपड़े मारग में बिछाए और औरों ने खेतों में से दालियां काट काट कर फैला दी। और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे कि होशाना धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है। हमारे पिता दाउत का राज जो आ रहा है धन्य है आकाश में होशाना। और वे यरुशलें पहुचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तों को देखकर बारहों के साथ बैतनिहा गया क्योंकि सांज हो गई थी। दूसरे दिन जब वे बैतनिहा से निकले तो उसको भूक लगी और वे दूर से अंजीर का एक हरा पेड देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंकि फल का समय न था। इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए और उसके चेले सुन रहे थे। फिर वे यरुशले में आए और वे मंदिर में गया और वहां जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकानने लगा और सर्राफों के पीड़े और कबूतर के बेचने वालों की चौकियां उलट दी और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने न दिया और उपदे तुमने इसे डाकों की खो बना दी है यह सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूनने लगे क्योंकि उससे डरते थे इसलिए कि सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वे नगर से बाहर जाया करता था फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा पतरस को यह बात स्पनन आई और उसने उससे कहा हे रभी देख यह अंजीर का पेड़ जिसे तुने श्राप दिया था सूख गया है इश्योंने उसको उतर दिया कि में संदेह ना करे बरन प्रतीती करे कि जो कहता हूँ वे हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुम से कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीती कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम ख तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद क्षमा न करेगा। ये काम किस अधिकार से करता हूँ। योहना का बप्तिस्मा क्या स्वर्ग की और से था वा मनुश्यों की और से था। मुझे उत्तर दो। तब वे आपस में विवात करने लगे कि यदि हम कहें स्वर्ग की और से तो वे कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतीती क्यों नहीं की। और यदी हम कहें मनुश्यों की ओर से, तो लोगों का डर है, क्योंकि सब जानते हैं कि योहनना सच्मुच भविश्यु दखता है, सो उन्होंने ईश्यु को उत्तर दिया कि हम नहीं जानते, ईश्यु ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करत हूँ, मरकुस प्रचित सुसमचार, बारवा अध्याए, फिर वे द्रस्तान्त में उनसे बाते करने लगा, कि किसी मनुश्य ने दाक की बारी लगाई, और उसके चारों और बाला बांधा, और रस का कुंड खोदा, और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर परदेश चला गया, फिर फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि किसान से दाक की बारी के फलों का भाग ले, पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा, और छूचे हाथ लोटा दिया, फिर उसने एक और दास को उनके पास भेजा, और उन्होंने उसका सिर फोर डाला और उसका अपमान किया, फिर उसने एक और को भेजा और उन्हें ने उसे मार डाला, तब उसने और भहुतों को भेजा, उन्में से उन्होंने कितनों को पीटा और कितनों को मार डाला, अब एक ही रह गया था जो उसका प्रिये पुत्र था, अंत में उसने उसे भी उनके पास यह सोच कर भेजा, कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे। पर उनकिसानों ने आपस में का यही तो वारिस है, आओ, हम उसे मार डालें, तब मिरास हमारी हो जाएगी। और उन्हों ने उसे पकड़ कर मार डाला और दाक की बारी के बाहर फैंक दिया। इसलिए दा पित्र शास्तर में यह वचन नहीं पढ़ा, कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने का सिरा हो गया, यह प्रभु की ओर से हुआ, और हमारी द्रश्टी में अद्भुत है, तब उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, क्योंकि समझ गए थे, कि उसने हमारे विरोध में यह द्रश्टांत कहा है, पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए, तब उन्होंने उसे बातों में फसाने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा, और उन्होंने आकर उससे कहा, हे गुरु हम जानते हैं कि तू सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता, क्योंकि तू मनुष्यों का मुहु देख कर बाते नहीं करता, परन्तु परमिश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है, तो क्या कैसर को कर देना उचिद है कि नहीं, हम दें यह न दें, उसने उनका कपट जानकर उन से कहा, मुझे क्यों परक्ते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखूं। वे ले आए और उसने उन से कहा यह मूर्ती और नाम किसका है। उन्होंने कहा कैसर का। ईश्यू ने उन से कहा जो कैसर का है वे कैसर को और जो परमेश्वर का है परमेश्वर को दो। तब वे उस पर बहुत कि हे गुरु, मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वंश उत्पन करे। सब के पीछे वे स्त्री भी मर गई, सो जी उठने पर वे उन में से किस की पत्नी होगी, क्योंकि वे सातों की पत्नी हो चुकी थी। मरे हुओं के जी उठने के विश्य में, क्या तुमने मुसा की पुस्तक में जाडी की कथा में नहीं पढ़ा, कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं इब्राहिम का परमेश्वर और इसाहक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ, परमेश्वर मरे हुऊं का नहीं, पर जीवतों का परमेश्वर है, सो तुम बड़ी भूल में पड़े हो, और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विबात करते सुना, और यह जानकर कि उसने उन्हें अच्छी रीती से उतर दिया, उससे पुछा, सबसे मुख्य आग्य कौन सी है, इश्व ने उसे उतर दिया, सब आग्याओं में से यह मुख्य है, हे इस्रायल सुन, प्रभू हमाना परमेश्वर एक ही प्रभू है, और तु प्रभू अपने परमेश्वर से, अपने सारे मन से, और अपने सारे प्राण से, और अपनी सारी बुद्धी से, और कोई आज्या नहीं। शास्त्री ने उससे कहा, हे गुरु बहुत ठीक। तुने सच कहा, कि वे एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं। और उससे सारे मन और सारी बुद्धी और सारे प्राण और सारी शक्ति के साथ प्रेम रखना और पडोसी से अपने समान प्रेम रखना सारे होमों और बलिदानों से बढ़कर है। जब ईशु ने देखा कि उसने समझ से उत्तर दिया तो उससे कहा तू परमेश्वर के राज से दूर नहीं और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस न हुआ। फिर ईशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए यह कहा कि शास्त्री क्यों कर कहते हैं कि मसी दावुद का पुत्र है। दावुद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है कि प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा मेरे दहीने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे उसने अपने उब्देश में उनसे कहा, शास्त्रियों से चौकस रहो, जो लंबे वस्तर पहने हुए फिरना, और बाजारों में नमस्कार, और आराधनालायों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं, वे विद्वाओं के घरों क खा जाते हैं, और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं, ये अधिक दंड पाएंगे, और वे मंदिर के भंडार के सामने बैट कर देख रहा था, कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं, और बहुत धनवानों ने बहुत सच कहता हूँ कि मंदिर के भंडार में डालने वालों में से इस कंगाल विध्वा ने सबसे बढ़कर डाला है, क्योंकि सब ने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीव का डाल दी है। मरकुस रचित सुसमचार तेरवा अध्याय जब मैं मंदिर से निकल रहा था तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे गुरु देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है इश्व ने उससे कहा क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो यहां पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा जो ढ़ाया न जाएगा जब वे जैतून के पहाड पर मंदिर के सामने बैठा था तो पत्रस और याकूब और यहनना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा कि हमें बता कि ये बातें कब होंगी और जब ये सारे बातें पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिन होगा ईश्यू उनसे कहने लगा चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भरमाए बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और बहुतों को भरमाएंगे और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो तो न घबराना क्योंकि इनका होना आवश्य है परंत उस समय अंत न होगा क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और हर कहीं भूइन डोल होंगे और अकाल पढ़ेंगे यह तो पिड़ाऊं का आरंभ ही होगा परंत तुम अपने विश्य में चौकस रहो क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे और तुम पंचायतों में पीठे जाओगे और मेरे कारण हाक्यमों और राजाओं की आगे खड़े किये जाओगे ताकि उनके लिए गवाही हो पर अवश्य है कि पहले सुसमचार सब जातियों में प्रचार किया जाए जब वे तुम्हें ले जाकर सौपेंगे तो पहले से चिंता ना करना कि हम क्या कहेंगे पर जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए वही कहना क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो परंतु पवित्रात्मा है और भाई को भाई और पिता को पुत्र घात के लिए सौपेंगे और लड़के बाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा सो जब तुम उस उजाणने वाली घड़ेंत वस्तु को जहां उचित नहीं वहां खड़ी देखो पढ़ने वाला समझ ले तब जो यहूदिया में हो वे पहाडों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वे अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाए और जो खेत में हो वे अपना कपला लेने के लिए पीछे न लोटे उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिराती होंगी उनके लिए हाए हाए और प्रात्ना किया करो कि है जाडे में न हो क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे कि स्रस्टी के आरम से जो परमेश्वने स्रजी है अब तक न तो हुए और न फिर कभी होंगे और यदि प्रभू इन दिनों को न घटाता तो कोई प्राणी भी न बचता परन्तु उन चुने हुओं के कारण जिनको उसने चुना है उन दिनों को घटाया उस समय यदि कोई तुमसे कहे देखो मसी यहाँ है या देखो वहाँ है तो प्रतीती न करना क्योंकि जूटे मसी और जूटे भविश्य दुक्ता उट ख़ले होंगे और चिन्ध और अद्भूत काम दिखाएंगे कि यदि हो सके तो चुने हुओं को भी भरमा दें पर तुम चौकस रहो देखो मैंने तुमें सब बातें पहले ही से कह दी है उन दिनों में उस कलेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा और चांद प्रकाश न देगा और अकाश से तारा गण गिरने लगेंगे और अकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी तब लोग मनुश के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे उस समय वह अपने दूतों को भेच कर प्रत्थवी के इस छोर से आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने चुने हिवे लोगों को इखटे करेगा अंजीर के पेड से यह द्रश्टांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रीश मकाल निकट है इसी रीती से जब तुम इन बातों को होते देखो तो जान लो कि वह निकट है बरन द्वार ही पर है मैं तुम से सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लेंगी तब तक यह लोग जाते न रहेंगे आकाश और प्रत्वी टल जाएंगे परन्तु मेरी बातें कभी न टलेंगी उस दिन या उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता ना स्वर्ग के दूत और ना पुत परन्तु केवल पिता मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को ऐसा न हो कि वह अचानक आकर तुम्हें सोते पाए और जो मैं तुमसे कहता हूँ वही सबसे कहता हूँ जाकते रहो मर्कुस रचित सुसमचार दो दिन के बाद फसह और अखमीरी रोटी का पर्ब होने वाला था और महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे कि उसे क्यों कर छल से पकड़ कर मार डालें परन्तु कहते थे कि पर्ब के दिन नहीं कहीं ऐसा नहो कि लोगों में बलवा मचे जब वे बैतनिया में शमौन कोड़ी के घर बोजन करने बैठा हुआ था तब एक स्त्री संग्मर्मर के पात में जटा मांसी का भोमुल्य शुद्ध इत्र लेकर आई और पात्र तोड़ कर इत्र को उसके सिर पर उंडेला परंतु कोई-कोई अपने मन में रिसिया कर कहने लगे इस इत्र को क्यों सत्यनाश किया गया क्योंकि यह इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मूल्य में बेच कर कंगालों को बाटा जा सकता था और वे उसको जड़कने लगे इशु ने कहा उसे छोड़ दो उसे क्यों सताते हो उसने तो मेरे साथ भलाई की है कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं और तुम जब चाहो तब उनसे भलाई कर सकते हो पर मैं तुम्हारे साथ सदा ना रहूँगा जो कुछ भे कर सकी उसने किया उसने मेरे गाले जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला है। मैं तुम से सच कहता हूँ कि सारे जगत में जहां कहीं सुसमचार परचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी। तब यहुदा इसकर योती जो बारह में से एक था महायाजुकों के पास गया, कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे। वे यह सुनकर आनंदित हुए और उसको रुपिय देना स्विकार किया और यह अवसर ढूने लगा कि उसे किस प्रकार पकड़वा दे। अक्मीरी रोटी के पर्ब के पहले दिन, जिसमें वे फसे का बलेदान करते थे, उसके चेलों ने उससे पूछा, तु कहां चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसे खाने की तयारी करें। उसने अपने चेलों में से दो को यह कह कर भेजा, कि नगर में जाओ और एक मनुष जल का घड़ा उठाय हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे हो लेना, और वे जिस घर में जाए, उस घर के स्वामी से कहना, गुरू कहता है कि मेरी पाहुन शाला जिसमें मैं अपने चे चेल कर नगर में आए, और जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, और फसह तयार किया, जब सांज हुई, तो वे बारहों के साथ आया, और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे, तो येशु ने कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर है, मुझे पकडवाएगा, उन पर उदासी चा गई, और वे एक-एक करके उससे कहने लगें, क्या वै मैं हूँ, उसने उनसे कहा, वै बारहों में से एक है, जो मेरे साथ थाली में हाथ डालता है, क्योंकि मनुष का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही ह परंतु उस मनुष पर हाए, जिसके द्वारा मनुष का पुत्र पकडवाया जाता है, यदि उस मनुष का जन्म ही न होता, तो उसके लिए भला होता, और जब वे खाही रहे थे, तो उसने रोटी ली, और आचीश मांग कर तोड़ी, और उन्हें दी, और कहा, लो, यह मेर दे है, फिर उसने कटोरा लेकर धन्नवाद किया, और उन्हें दिया, और उन सब ने उसमें से पिया, और उसने उनसे कहा, यह वाचा का मेरा वेह लहु है, जो भहुतों के लिए भाया जाता है, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि दाख का रस उस दिन तक फिर कभी न पियूँ फिर वे भजन गाकर बाहर जैतुन के पहाड़ पर गए, तब ईशु ने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, कि मैं रखवाले को मारूंगा, और भेड तित्तर बित्तर हो जाएंगी, परंतु मैं अपने जी उठने के बाद, तुम से पहले गलील को ज पत्रस ने उससे कहा, यदि सब ठोकर खाएं तो खाएं, पर मैं ठोकर नहीं खाऊंगा, इशु ने उससे कहा, मैं तुझ से सच खहता हूं, कि आज ही इसी रात को मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले, तु तीन बार मुझ से मुकर जाएगा, पर उसने और भी जोड दे कर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े, तो भी तेरा इनकार कभी न करूंगा, इसी प्रकार और सब ने भी कहा, फिर वे गत्समने नाम एक जगह में आये, और उसने अपने चेलों से कहा, यहां बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करूं, और वे पत्रस औ याकुब और यहन्ना को अपने साथ ले गया, और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा, और उनसे कहा, मेरा मन बहुत उदास है, यहां तक कि मैं मरने पर हूँ, तुम यहां ठैरो और जागते रहो, और वे थोड़ा आगे बढ़ा, और भूमी पर गिर कर प्रार्थन करने लगा, कि यदि हो सके, तो यह घड़ी मुझ पर से टल जाए, और कहा, हे अब्बा, हे पिता, तुझ से सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, पर जो तू चाहता है, वही हो. फिर वह आया और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा, हे शमौन, तुझ सो रहा है, क्या तुझ एक घड़ी भी न जाग सका, जागते और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तु तयार है, पर शरीर दुर्बल है. और वह फिर चला गया, और वही बात कहकर प्रार्थना की, और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें. फिर तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो, और विश्राम करो, बस घड़ी आपहुची, देखो मनुष का पुत्र, पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो चलें, देखो मेरा पकड़वाने वाला, निकट आपहुचा है. वे यह कही रहा था कि यहुदा जो बारहों में से था, अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्णियों की ओर से एक बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए तुरंत आपहुची. और उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें यह पता दिया था, कि जिसको मैं चुमूँ, वही है, उसे पकड़कर यतन से ले जाना. और वह आया, और तुरंत उसके पास जाकर कहा, हे रबी, और उसको बहुत चुमा, तब उन्होंने उस पर हाथ डालकर उसे पकड़ लिया, उन में से जो पास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर, महायाजक के दास पर चलाई, और उसका कान उड़ा दिया. ईशु ने उनसे कहा, क्या तुम डाकु जानकर मेरे पकड़ने के लिए तलवारें और लाठियां लेकर निकले हो, मैं तो हर दिन मंदिर में तुमारे साथ रहकर उबदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे ना पकड़ा, परंतु यह इसलिए हुआ है, कि पवित्र शास्तर की बातें पूरी हों, इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए, और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर उड़े हुए उसके पीछे हो लिया, और लोगों ने उसे पकड़ा, पर वे चादर छोड़कर नंगा भाग गया, फिर वे इशु को महायाजक के पा और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा, महायाजक और सारी महासभा यिशु के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर ना मिली, क्योंकि बहुतेरे उसके विरोध में जूटी गवाही दे रहे थे, पर उनकी गवाही एक सी न थी, इन दिन में दूसरा बनाऊंगा, जो हाथ से न बना हो, इस पर भी उनकी गवाही एक सी न निकली, तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर यिशु से पूछा, कि तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं, पर अंतु वे मौन दे रहा, और कुछ उत्तर न दिया, महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तो उस परम धन्ने का पुत्र मसी है, ये शु ने कहा, हाँ, मैं हूँ, और तुम मनुष के पुत्र को सर्वशक्ति मान की दाहिनी ओर बैठे, और अकाश के बादलों के साथ आते देखोगे, उन सब ने कहा, ये है वध के योग्य है, तब कोई तो उस पर थूपने, और कोई उसका मुह धापने, और उसे घूशे मारने, और उससे कहने लगे, कि भविश्यद्वानी कर, और प्यादों ने उससे लेकर थपड मारे, जब पत्रस नीचे आंगन में था, तो महायाजक क लौंडियों में से एक वहाँ आई, और पत्रस को आग तापते देखकर, उस पर टक्टकी लगा कर देखा, और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी इश्यू के साथ था, वह मुकर गया, और कहा, कि मैं तो नहीं जानता, और नहीं समझता कि तू क्या कह रही है, फिर वह बा परंतु वह फिर मुकर गया, और थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे, फिर पत्रस से कहा, निश्चे तू उनमें से एक है, क्योंकि तू गलीली भी है, तब वह धिकार देने और शपत खाने लगा, कि मैं उस मनुष को जिसकी तुम चर्चा करते हो नहीं ज दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मेरा मरकुस प्रचित सुसमचार, पंदरवह अध्याय, और भोर होते ही तुरंत महायाजकों, और पुर्णियों और शास्त्रियों ने, बरन सारी महासभाने सलहा करके इश्चु को बंधवाया, और उसे ले जाकर पिलातुस क हाथ सौप दिया, और पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहुदियों का राजा है, उसने उसको उत्तर दिया, कि तू आप ही कह रहा है, और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे, पिलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू कुछ उत्तर नहीं दे किसी एक बंधवे को जिसे वे चायते थे, उन के लिए छोड़ दिया करता था, और बरबा नाम का एक मनुष उन बलवाईयों के साथ बंधवा था, जिन्होंने बलवे में हत्या की थी, और भीड उपर जाकर उससे बिंती करने लगी, कि जैसा तु हमारे लिए करता आया है, पिलातूस ने उनको यह उत्तर दिया, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दूँ, क्योंकि वे जानता था कि महायाजुकों ने उसे डाह से पकड़वाया था, परंतु महायाजुकों ने लोगों को उभारा कि वे बरबा ही को उ उनके लिए छोड़ दे, यह सुन पिलातूस ने उनसे फिर पूछा, तो जिसे तुम यहुदियों का राजा कहते हो, उसको मैं क्या करूँ, वे फिर चिल्लाए कि उसे क्रूस पर चढ़ा दे, पिलातूस ने उनसे कहा, क्यों, इसने क्या बुराई की है, परंतु वे और भ पर चढ़ाया जाए, और सिपाही उसे किले के भीतर के आंगन में ले गए, जो प्रिटोरियन कहलाता है, और सारी पल्टन को बुला लाए, और उन्होंने उसे बैजनी वस्त पहनाया, और कांटों का मुकुट गूत कर उसके सिर पर रखा, और यह कहकर उसे नमस्कार करने लगे, कि हे यहुदियों के राजा नमस्कार, और वे उसके सिर पर सरकंडे मारते, और उस पर थूकते, और घुटने टेक कर उसे प्रणाम करते रहे, और जब वे उसका ठटा कर चुके, तो उस पर से बैंजनी वस्त उतार कर उसी के कपले पहनाये, और तब उसे क्रूस प उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा, कि उसका क्रूस उठा ले चले, और वे उसे गुलगता नाम जगह पर, जिसका अर्थ खोपली की जगह है, लाए, और उसे मुर मिला हुआ दाखरस देने लगे, परंतु उसने नहीं लिया, तब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाय और उसके कपड़ों पर चिठियां डाल कर, कि किसको क्या मिले, उन्हें बांट लिया, और पहर दिन चढ़ा था, जब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया, और उसका दोश पत्र लिखकर, उसके उपर लगा दिया गया, कि यहोदियों का राजा, और उन्होंने उसके सा गिना गिया पूरा हुआ। कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ कुरूसों पर चढ़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे। गिना गिया पूरा हुआ। तब ईश्व ने बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकले हो गया। जो सुबेदार उसके सामने खड़ा था जब उसे यू चिला कर प्राण छोड़ते हुए देखा तो उसने कहा सचमुच यह मनुश्य परमेश्वर का पुत्र था। कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी। उन में मरियम मगदलीनी और छोटे याकुब की और योसेस की माता मरियम और शलोमी थी। जब वे गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सिवा टहल किया करती थी। और और भी भूच स्त्रियां थी जो उसके सा अर्मतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री और आप भी परमेश्वर के राज्य की बाट जोहता था। वहियाओ करके पिलातुस के पास गया और यूशु की लोथ मांगी। पिलातुस ने आश्चर किया कि वह इतना शीघ्र मर गया और सुबेदार को बुला कर पूछा कि क्या उसको मरे हुए देर हुई। सो जब सुबेदार के द्वारा हाल जान लिया तो लोथ यूसुफ को दिला दी। तब उसने एक पतली चादर मोली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कबर में जो चट्टान में खोदी गई थी रख और कबर के द्वार पर एक पत्थर रुणका दिया। और मरिया मगदलीनी और योसेस की माता मरियम देख रही थी कि वे कहां रखा गया है। मरकुस रचित सुसमचार सोलवा अध्याए जब सब्त का दिन बीट गया तो मरिया मगदलीनी और याकूब की माता मरियम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुमे मोन ली कि आकर उस पर मलें। और सब्ताह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कबर पर आई और आपस में कहती थी कि हमारे लिए कबर के द्वार पर से पत्थर कौन नडगाएगा। जब उन्होंने आँक उठाई तो देखा कि पत्थर लुड़का हुआ है क्योंकि वे बहुत ही बड़ा था और कबर के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्तर पहिने और बहुत चकित हुई। उसने उनसे कहा चकित मत हो। तुम ईशुनासरी को जो क्रूस पर चढ़ाया गया था धूरती हो। वे जी उठा है। यहां नहीं है। देखो यही वे स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था। परंतु तुम जाओ और उसके चेलों और पत्रस स कहो कि वे तुम से पहले गलील को जायेगा जैसा उसने तुम से खा था। तुम वहीं उसे देखोगे। और वे निकल कर कबर से भाग गईी। क्योंकि कपकपी और घबरहत उन पर च्छा गई थी। और उन्होंने किसी से कुछ ना कहा क्योंकि डरती थी। सपता के पहले दिन भोर होते ही वह जी उठकर पहले पहल मरियम मगदलीनी को जिस में से उसने साथ दोश्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया। उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे हुए थे और रो रहे थे समाचार दिया। और उन्होंने यह सुनकर कि वह जीवित है औ और उसने उसे देखा है प्रतीती न की। इसके बाद वह दूसरे रूप में उन में से दो को जब वे गाउं की ओर जा रहे थे दिखाई दिया। उन्होंने भी जाकर औरों को समाचार दिया। परंतु उन्होंने उनकी भी प्रतीती न की। पीछे वह उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैटे थे, दिखाई दिया, और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था, इन्होंने उनकी प्रतीती न की थी, और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर, सारी स्रश् के लोगों को सुसमचार परचार करो, जो विश्वास करे और बप्तिस्मा ले उसी का उधार होगा, परंतु जो विश्वास न करेगा, वह दोशी ठहराया जाएगा, और विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे, कि वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को नई नई भाषा बोलेंगे, सापों को उठा लेंगे, और यदि वे नाशक वस्तु भी पी जाएं, तो भी उनकी कुछ हानी न होगी, वे बिमारों पर हात रखेंगे, और वे चंगे हो जाएंगे, निदान, प्रभु ईश्व, उनसे बाते करने के बाद स्वर्ग पर उठ किया, और उन्होंने निकल कर हर जगह परचार किया, और प्रभु उनके साथ काम करता रहा, और उन चिन्हों के द्वारा, जो साथ साथ होते थे, वचन को द्रड करता रहा, आमीन.